हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत करते हैं फिर से एक बार एक नई वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Low Blood Pressure Treatment के बारे में। तो आज इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताएंगे Low Blood Pressure की बेसिक जानकारी क्या होती है, Low Blood Pressure के सिम्टम्स क्या होते हैं, Hypotension क्या है, low BP क्या होता है, low BP के क्या कारण हो सकते हैं और मेडिसिन फॉर low BP, यानी हम Low Blood Pressure में कौन कौन सी मेडिसिन्स का यूज कर सकते हैं। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाला है और काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। हमारे चैनल पर आपको ऐसे ही मेडिसिन्स के रिव्यू के वीडियो मिलेंगे, बहुत ही अच्छी अच्छी नॉलेज के। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अब जानते हैं हम आखिर Hypotension low BP क्या होता है। तो hypotension is the medical term for low blood pressure. Hypotension word का यूज हम करते हैं मेडिकल टर्म में Low Blood Pressure को जानने के लिए। Low Blood Pressure को एक दूसरे नाम से भी जाना जाता है जिसको कहते हैं Hypotension. तो लेस देन 19 इंटू सिक्सटी बीपी, यानी जो हमारा नब्बे बटा एक सौ साठ बीपी होता है, ये हमारा Low Blood Pressure को इंगित करता है, Low Blood Pressure को बताता है कि हाँ हमारा Low Blood Pressure लो हो गया है। A blood pressure reading appears two numbers, क्या होता है जो हमारा ब्लड प्रेशर होता है वो हमेशा दो डिजिट में होता है। जैसे ऊपर दिया गया है नब्बे बटा साठ, ये दो डिजिट में हमेशा रहेगा। ऊपर वाला होता है हमारा सिस्टोलिक और नीचे वाला होता है डायस्टोलिक। तो the condition which blood pressure becomes low, इस कंडीशन में हमें पता चल जाता है कि ब्लड प्रेशर लो हो गया है। अच्छा, अब हम जानते हैं Hypotension low BP की रेंज के बारे में। तो इस छोटे से आपको इमेज में दिख रहा है Low Blood Pressure रेंज। आखिर इसमें ब्लड प्रेशर की रेंज आपको बताएंगे। तो in severe cases low blood pressure can be life threatening. क्या होता है, बहुत ही गंभीर मामलों में क्या होता है, Low Blood Pressure हमारी जान पर भी आ बनती है। कैसे? A blood pressure reading lower than 19 millimetres of mercury M M H G for the top number systolic और 60 M M H G for the bottom number diastolic is generally considered low blood pressure. क्या होता है, जो हमारा डेंजरस स्टेज होती है Low Blood Pressure की, उसमें हमारा जो ब्लड प्रेशर की जो रेंज होती है ना वो पचास बटा तैंतीस एम एम एच जी होगी। और जो हमारी उससे थोड़ी नीचे वाली स्टेप होती है जिससे जो वो उसकी रेंज होती है साठ एम एम एच जी से चालीस एम एम एच जी पर। और जो हमारा नॉर्मल ब्लड प्रेशर रेंज होती है वो होती है एक सौ बीस एम एम एच जी से अस्सी एम एम एच जी तक अगर हमारा ब्लड प्रेशर रहेगा तो ये नॉर्मल ब्लड प्रेशर है, इसमें पेशेंट को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। बट अगर हमारा ब्लड प्रेशर नब्बे एम एम एच जी से साठ एम एम एच जी पर आ जाएगा, अगर स्फिग्मोमैनोमीटर ये ब्लड प्रेशर रीडिंग बताता है, तो उस कंडीशन में क्या होता है, हमारा ब्लड प्रेशर जो होता है ना वो लो हो जाता है।
अब हम जानते हैं Hypotension low BP डायग्नोसिस के बारे में। तो जब भी आप डॉक्टर के पास बीपी नापने के लिए जाते हैं तो डॉक्टर हमेशा एक मशीन का यूज करता है। बहुत से लोग इस मशीन को जानते भी नहीं होता है। तो हम आपको बताते हैं low BP और हाई बीपी को नापने के लिए स्फिग्मोमैनोमीटर मशीन का यूज किया जाता है। Sphygmomanometer use for BP measurement, यानी बीपी को नापने के लिए हम क्या करते हैं, स्फिग्मोमैनोमीटर मशीन का यूज करते हैं। इसी मशीन के द्वारा हमें पता चल जाता है कि हमारा ब्लड प्रेशर लो है या फिर हाई है। और जो नॉर्मल रेंज होती है ब्लड प्रेशर की वो होती है एक सौ बीस बटा अस्सी एम एम एच जी। और अगर हमारा ब्लड प्रेशर लो होगा तो उसकी रेंज हो जाएगी नब्बे बटा साठ एम एम एच जी। और अगर हमारा ब्लड प्रेशर हाई रहेगा तो उसकी रेंज हो जाएगी एक सौ चालीस बटा एक सौ साठ बटा एक सौ चालीस के आसपास। तो ये बीपी को नापने के लिए स्फिग्मोमैनोमीटर का यूज करते हैं। तो अब हम बात करते हैं Low Blood Pressure symptoms के बारे में। क्या होता है, जब भी हमें ब्लड प्रेशर होता है तो कुछ सिम्टम्स से हमें पता चल जाएगा कि आखिर हमारा ब्लड प्रेशर लो हो जा रहा है। तो सबसे पहले जो कंडीशन होता है डाइजीनेस और लाइट हेडेडनेस, यानी चक्कर आएंगे हमें। हमें बहुत ज़्यादा जब चक्कर आने लगे और वीकनेस फील होगा तो समझ लो यहाँ पर हमारा ब्लड प्रेशर लो हो रहा है। नोजिया हो जाएगा, जी मिचलाना जिसे बोलते हैं, फेंटिंग, बेहोशी सी कंडीशन हो जाएगी और डिहाइड्रेशन एंड अनयूजुअल थर्स्ट, प्यास बहुत ज़्यादा लगेगी, डिहाइड्रेशन होने लगेगा, लैक ऑफ और lack of and lack of concentration, एकाग्रता का अभाव हो जाता है, ब्लर्ड विजन हो जाएगा, हमें आंखों से धुंधलापन दिखना नज़र आने लगा, रैपिड स्लो ब्रीथिंग, बहुत स्लो सांस लेने लगेंगे, डिप्रेशन सा महसूस होगा। ये कुछ हमारे Low Blood Pressure के सिम्टम्स हैं। और क्या होता है, कन्फ्यूजन होगी, एलर्जीशन हो गया और टायर्डनेस फील होगा। ये कुछ सिम्टम्स होते हैं Low Blood Pressure. जब भी हमारा Low Blood Pressure होगा तो ये सिम्टम्स नज़र आएंगे हमारी बॉडी के अंदर। तो अब हम जानते हैं Low Blood Pressure के क्या-क्या कॉजेस हो सकते हैं। जब भी हमारा Low Blood Pressure होगा तो कुछ कारण भी होते हैं, जैसे प्रेगनेंसी के दौरान भी हमारा ब्लड प्रेशर लो हो सकता है, हार्ट प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, एंडोक्राइन प्रॉब्लम्स होती हैं, डिहाइड्रेशन हो सकता है, ब्लड लॉस होता है, तब भी क्या होता है Low Blood Pressure की कंडीशन हो जाती है। सीवर इन्फेक्शन हो जाए कहीं पर भी हमारी बॉडी में, जैसे इन्फेक्शन होता है सेप्सिमिया, और सीवर एलर्जिक रिएक्शन हो जाए, एनाफिलेक्सिस, तो भी क्या होता है ब्लड प्रेशर डाउन हो जाता है हमारी बॉडी में। Lack of nutrition in your diet, यानी हमारी डाइट में क्या होता है न्यूट्रिशन की जब भी न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है तो क्या होता है, तो भी Low Blood Pressure हो सकता है। प्रोलॉन्ग्ड बेड रेस्ट, क्या होता है लंबे समय तक यदि हम बेड रेस्ट करते हैं, लंबे समय तक यदि हम बेड पर लेटे रहते हैं और तब भी क्या होता है ब्लड प्रेशर लो हो सकता है हमारा। पुअर न्यूट्रिशन, क्या होता है न्यूट्रिशन की जब भी डाइट हमारी कम हो जाती है या प्रोटीन्स वगैरह खूब अच्छी मात्रा में नहीं मिलते हैं तो Low Blood Pressure की कंडीशन हो सकती है। डिक्रीज इन ब्लड वॉल्यूम, क्या होता है, जब भी हमारा ब्लड वॉल्यूम कम होगा तो भी हमारे अंदर Low Blood Pressure की कंडीशन हो सकती है। और लो हार्ट रेट यानी ब्रेडिकार्डिया, जब भी हमारी हार्ट रेट कम होगी तो भी ब्लड प्रेशर की कारण हो सकता है। ये कुछ Low Blood Pressure के कारण हो सकते हैं। तो अभी आपको यदि ये कुछ कारण देखें तो अपने डॉक्टर से संपर्क करें। अब बात करते हैं home remedy for low BP. आखिर हम कौन सी अपने घर पर भी यूज करके अपने ब्लड प्रेशर को ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें बात करते हैं रेजिन्स होती हैं, लेमन जूस है, होली बेसल तुलसी है, रोज़मेरी ऑयल है और लियोराइस रूट है जिसे हम बोलते हैं लिकोरिस टी यानी मुलेठी की जड़, एलोमंड मिल्क है, कॉफ़ी है और बीट रूट जूस है, कैरेट जूस है, साल्ट है। इन सब का यूज करके भी हम अपने ब्लड प्रेशर को मेंटेन रख सकते हैं। तो क्या होता है, जो रेजिन्स होते हैं, जो किशमिश किशमिश में फाइबर के साथ अधिक मात्रा में पोटेशियम पाया जाता है, जो शरीर में सोडियम यानी नमक को संतुलित करता है। इससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहेगा। जब भी हम रात को सोने से पहले एक कप पानी में थोड़ी सी थोड़ी सी मात्रा में किशमिश को भिगो दें और खाली पेट किशमिश के साथ पानी भी पी लें तो क्या होगा, हमारा Low Blood Pressure में आराम मिलेगा। और जो हमारा दूसरे नंबर पे है लिकोराइस रूट यानी लिकोरिस टी यानी इसे बोलते हैं मुलेठी की जड़ जो होती है, इसकी चाय को हम बनाकर जब पिएंगे तो भी हमारा ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाएगा। कैसे होगा? low BP की समस्या होने पर जो लिकोरिस टी ज़रूर पी पीनी चाहिए। दरअसल इसमें क्या होता है, एंटी इन्फ्लामेटरी और हानिकारक फ्री रेडिकल्स को नष्ट करने वाले गुण होते हैं जो कब्ज से राहत देते हैं। इससे पीने से शरीर में दुरुस्तपन रहता है और Hypotension की शिकायत को ख़त्म कर ख़त्म हो जाती है। और क्या होता है, जब भी हमारा बीपी बहुत ज़्यादा डाउन होता है तो साल्ट यानी नमक का भी यूज कर सकते हैं। नमक के पानी का घोल पीने से भी हमारा बीपी ठीक हो सकता है और नॉर्मल रेंज में आ जाएगा। अब बात करते हैं मेडिसिन्स फॉर low BP यानी Low Blood Pressure में हम कौन कौन सी मेडिसिन्स का यूज करते हैं। तो सबसे पहले हम फ्लूकोर्टी फ्लूकोर्टिसोन नाम की एक जो टैबलेट आती है उसका भी यूज हम low BP में कर सकते हैं। क्या होता है, जो फ्लूकोर्टिसोन खड़े होते समय निम्न रक्तचाप के लिए दी जाने वाली एक मेडिसिन है। ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड शरीर में सोडियम और तरल पदार्थों की मात्रा को नियंत्रण करने में मदद करता है। इससे अक्सर निर्जलीकरण के कारण निम्न रक्तचाप की दवा माना जाता है। क्या होता है, यह दवा रक्त की मात्रा को बढ़ाती है जिससे रक्तचाप में मदद मिलती है। क्या होता है, ये ये जो बॉडी में हमारे ब्लड प्रेशर की वॉल्यूम को बढ़ा देगी, जिससे क्या होता है हमारा जो ब्लड प्रेशर है उसमें हमारा हमें नॉर्मल रेंज में लाने में ये मेडिसिन्स यूज होती है। तो फ्लूकोर्टिसोन भी एक अच्छा विकल्प है हमारे Low Blood Pressure में यूज करने के लिए।
Low Blood pressure में जो दूसरी टैबलेट आती होती है वो है मिडोड्राइन। मिडोड्राइन को अक्सर निम्न रक्तचाप की दवा माना जाता है। यह क्रॉनिक आर्थ ऑर्थोस्टैटिक पोटेश Hypotension वाले लोगों के लिए दी जाती है। यह रक्त वाहिकाओं के विस्तार की क्षमता को सीमित करके काम करता है, जिससे रक्तचाप बढ़ जाता है। तो मिडोड्राइन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट का भी यूज हम कर सकते हैं low BP के दौरान। तो तीसरे नंबर की टैबलेट है पाइरिडोस्टिग्माइन। ये भी क्या जो मेडिसिन है low BP में दे सकते हैं। ये क्या होता है, पाइरिडोस्टिग्माइन का उपयोग मांसपेशियों की बीमारी वाले रोगियों में मांसपेशियों की ताकत में सुधार के लिए किया जाता है, जैसे मायस्थेनिया और ग्रेसिव होती है। ये हमारे शरीर में एक प्राकृतिक पदार्थ एसिटाइलकोलाइन के टूटने को रोक कर कार्य करता है और एसिटाइलकोलाइन लाइन स्वास्थ्य मांसपेशियों के कार्य के लिए आवश्यक होता है। इसलिए दवा हमारी थकान, निम्न रक्तचाप के सामान्य लक्षणों को दूर करने में मदद करती है। तो डिस्टेगन नाम की ये जो टैबलेट है ना, इसका भी हम यूज कर सकते हैं low BP में। फोर्थ नंबर पर जो मेडिसिन्स आती है ये है एरिथ्रोपोइटिन। एरिथ्रोपोइटिन जो टैबलेट होती है इसका भी हम यूज कर सकते हैं Low Blood Pressure को दौरान। ये क्या होता है, यदि निम्न रक्तचाप का कारण एनीमिया है तो निम्न रक्तचाप के लिए एरिथ्रोपोइटिन की मदद ली जाती है। और जो एरिथ्रोपोइटिन आरबीसी को बढ़ाने के लिए एक अच्छा विकल्प होता है। इस प्रकार हम रक्तचाप बढ़ा सकते हैं, जो भी हमारा ब्लड प्रेशर डाउन होगा उसको इंक्रीज करने में मदद करते हैं। तो ये कुछ मेडिसिन्स थी Low Blood Pressure में दी जाने वाली। अगर आपको नॉलेज अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और एक कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching more video.